पाँच दिवसीय चेट्रीचंड्र महोत्सव की शुरुआत साईं झूलेलाल धाम में 7 अप्रैल को गणपति महोत्सव के अनुरूप अपने घरों में भगवान झूलेलाल जी की मूर्ति स्थापना के साथ हुई। सभी श्रद्धालु अपने घरों में पाँच दिनों तक मूर्तियों का पूजन अर्चन विधि विधान से करेंगे।
8 अप्रैल 2024 सोमवार को झूलेलाल धाम हाउसिंग बोर्ड से श्रद्धालु परिवारों के घरों तक प्रथम दिवस की प्रभात फेरी निकाली गई। प्रभात फेरी में विश्व आरोग्य व कल्याण की प्रार्थना की गई। प्रभात फेरी का ड्रेस कोड हरे रंग का रखा गया था, जिसका उद्देश्य पर्यावरण संरक्षण हेतु अधिक से अधिक वृक्षारोपण के लिए श्रद्धालुओं को प्रेरित करना था। प्रभात फेरी के समापन पर सभी श्रद्धालुओं को शपथ दिलाई गई कि हम प्रदूषण करने से बचेंगे एवं हर समाज के जन जन को प्रदूषण रोकने के लिए प्रेरित करेंगे एवं अधिक से अधिक वृक्षारोपण कर प्रकृति को शुद्ध रखने के लिए राष्ट्र हेतु समर्पित रहेंगे। 7 अप्रैल से शुरू हुए इस पाँच दिवसीय चेट्रीचंड्र महोत्सव के प्रथम दिवस गणपति महोत्सव के अनुरूप सभी श्रद्धालुओं द्वारा अपने अपने घरों में भगवान झूलेलाल की मूर्ति स्थापना के साथ की गई है।
हम शपथ लेते हैं कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए अधिक से अधिक पेड़ लगाएँगे और वातावरण को हरा भरा और शुद्ध बनाएँगे। आयो लाल आयो लाल।
प्रभात फेरी में भजन कीर्तन में सभी श्रद्धालु सराबोर होकर के झूम उठे एवं भगवान झूलेलाल जी के और पर्यावरण संरक्षण के नारे भी लगाए गए। ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.